भारत की space agency ISRO Aditya L1 को लॉन्च करने की तैयारी को अंतिम रूप देने की तैयारी में है। उधर भारतवासी चंद्रयान थ्री की सफलता की खुशी मना रहे होंगे तो इसरो आंध्र प्रदेश स्थित श्रीहरिकोटा स्पेस स्टेशन से Aditya L1 launch करने की संभावना पर काम कर रहा है। Aditya L1 श्रीहरिकोटा पहुंच चुका है। अभी तक की योजना के मुताबिक सूर्य के अध्ययन को देश का पहला ये मिशन सितंबर के पहले सप्ताह में लॉन्च किया जाएगा। इसका निर्माण इसरो के you are Rao satellite centre पर किया गया है। Aditya L1 सूर्य पर अध्ययन करेगा। ये पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर यात्रा करके हालो ऑर्बिट में पहुंचेगा। इसरो का मानना है कि इस ऑर्बिट में सैटेलाइट को स्थापित करने का लाभ ये है कि यहाँ से लगातार सूर्य पर नज़र रखा जा सकता है। ये वो जगह है जहाँ सूर्य ग्रहण का कोई असर नहीं होता है। सूर्य की एक्टिविटीज और अंतरिक्ष पर इसके पड़ने वाले असर का गहन अध्ययन करने में सुविधा होगी और काम आसान होगा। Aditya L1 के साथ साथ सात पेलोड यानी अलग अलग उपकरण भी अंतरिक्ष भेजे जा रहे हैं। ये सब सूर्य के अलग अलग हिस्सों का अध्ययन करके रिपोर्ट इसरो को देंगे, जिससे वैज्ञानिक आगे की रणनीति पर काम कर सकेंगे। मिशन का उद्देश्य सौरमंडल के ऊपरी वायुमंडल में गतिशीलता का पता लगाना है। अध्ययन सूर्य की किरणों में गर्मी से जुड़े रहस्य को समझने में मदद मिलेगी। अंतरिक्ष में मौसम के बदलाव आसानी से जाने जा सकेंगे। सूर्य के तापमान को भी समझने में मिशन की महत्वपूर्ण भूमिका तय की गई है। सूर्य के विस्तार, प्रता, प्रभाव और इससे जुड़े गति साइंस को समझना भी मिशन के महत्वपूर्ण उद्देश्यों में से एक है। Aditya L1 भारत का पहला सोलर मिशन है। हालांकि दुनिया की बात करें तो अब तक कई बार सूर्य के बारे में अहम जानकारियां जुटाने की कोशिश हो चुकी है। सर्वाधिक बार प्रयास यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने किया है, जो अब तक 22 मिशन भेज चुका है। इसके अलावा नासा भी कई बार ये कोशिश कर चुका है। नासा ने तो अपना पहला सोलर मिशन 1960 में ही लॉन्च कर दिया था। नासा के 14 में से 12 सोलर मिशन तो अभी भी सूर्य के ऑर्बिट में है। I hope आपको इसरो का Aditya L1 mission के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।